नमस्कार मेंबर्स, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे। दोस्तों, मेंबर्स ओनली वीडियो में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, पिछले हफ्ते में ज़्यादा हमने कुछ करने की मार्केट में कोशिश नहीं की। आप लोगों को मेरे मैसेजेस भी नहीं मिले होंगे। क्यों नहीं मिले? Whatsapp पे मैसेज आ रहे थे कि भाई आप कुछ कर रहे हो क्या नहीं कर रहे, आप क्या कर रहे हो मार्केट में, खाली क्यों हो, मतलब शांत क्यों हो। ऐसे मैसेजेस मुझे काफ़ी मिले Whatsapp पे। दोस्तों देखिए, आप लोग शायद याद होगा आप लोगों को यहाँ पर कि हमने जब ये महीना शुरू हो रहा था जनवरी का, और तब हम कहाँ थे, हम चेक कर लेते हैं फटाफट से। हम लोग तकरीबन यहाँ थे, ठीक है, एक जनवरी को। आप लोगों को पूरा बोला गया था उस वीक की वीडियो के अंदर कि जाइएगा और अगले हफ्ते जब हम मिलेंगे तो सेम लेवल में मिलेंगे और चेक कर लेना आपके दोनों तरफ के मार्केट में जाने के चांसेस हैं। लेकिन जब हम मिलेंगे अगले हफ्ते तो क्या होगा, हम वहीं मिलेंगे जहां पर क्लोज हुए हैं। तो ये एक जनवरी को जहां पर हम थे एग्जैक्टली, उसके बाद पाँच जनवरी को जो है हम यहीं मिले थे सेम लेवल पे। आप लोगों को याद होगा ये वर्डिंग्स, और हम सेम लेवल पे मिले थे। जब पाँच जनवरी को वीडियो पोस्ट की थी, जाके ज़रूर चेक कीजिएगा Weekly Video. मैंने आपको यहाँ पर ये समझाया था पाँच जनवरी को Weekly Video में कि हम एक बार हो सकता है, अभी तक हमने बीस दिन के मूविंग एवरेज को टच नहीं किया है, तो एक बार हो सकता है हम बीस दिन के मूविंग एवरेज को भी टच करने जाएं, तो इसकी पॉसिबिलिटी है। लेकिन यहाँ पर खड़े होके पाँच जनवरी को Weekly Video में हमने ये कहा था आपको कि ऐसा मत समझिएगा कि बीस दिन के मूविंग एवरेज को टच करने के बाद हम आ, मतलब ऊपर ही जाएंगे। ऐसा नहीं होगा कि यहाँ पर मार्केट में हम लोग क्रैश कर जाएंगे, क्योंकि क्रैश की काफ़ी बातें हो रही थी उस वक्त। तो पाँच जनवरी को यहाँ पर कोई भी क्रैश की बात हमने नहीं की थी, बस इतना कहा था कि हो सकता है यहाँ पर अगली बार जब मार्केट नीचे आए तो बीस दिन के मूविंग एवरेज के आस, आसपास टच करने आए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हुआ वही कि पूरा हफ्ते में मार्केट में हम बीस दिन के मूविंग एवरेज के आसपास गए टच करने, केवल बीस पॉइंट से यहाँ पर रह गए थे और वहाँ पे मार्केट बीस दिन के मूविंग एवरेज को टच किया और मार्केट ऊपर भागा। यहाँ पर हम लोगों ने यही सोचा था कि मार्केट क्रैश नहीं करेगा। जो लोग पूरी दुनिया बोल रही थी क्रैश करेगा क्रैश करेगा, क्रैश नहीं करेगा, क्योंकि चार्ट्स इस वक्त यहाँ तक जब मार्केट था तब तक ख़राब नहीं हुए थे। मैं आपको ये चीज़ की आश्वासन दे रहा था कंसिस्टेंटली। <clears throat> फिर उसके बाद यहाँ पर हम लोगों ने जब ये वाली कैंडल बनी, मतलब जब हम इस हफ्ते में आए बारह तारीख को, ठीक है। और हाँ, यहाँ पर हम लोगों ने अपना पोर्टफोलियो खाली करने की भी सलाह आप लोगों को शेयर कर दी थी। तो मतलब मैंने अपना पोर्टफोलियो यहाँ पे तकरीबन पाँच तारीख को खाली कर दिया था, क्योंकि यहाँ पर जब पाँच तारीख को भी हमने ये कहा था कि ये जो महीना है ना, देखो मैंने आपको एक चीज़ और बोली थी, याद करिएगा, ये दो ये सब बातें वो मैं रिपीट करा रहा हूँ आपको, जो कि आपको याद होनी चाहिए अगर आप हमारे रेगुलर वीडियोस देखते हैं तो। और वही सब हो रहा है जो कि हम लोगों ने डिस्कस करते आए हैं। तो यहाँ पर जब मार्केट थी पाँच तारीख को, Weekly Video जाके चेक कीजिएगा, मैंने आपको साफ साफ कहा था जितनी अच्छी रैली हम लोगों ने यहाँ से लेके यहाँ तक की एंजॉय की है ना, वैसा अब आगे इतना आसान नहीं होने वाला जनवरी मंथ। तो इस चीज़ को आप नोट करके रख लीजिएगा, ज़्यादा अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी आ, आ, मतलब क्या कहते हैं ऑप्शन बायर्स को, और यहाँ पर कुछ ज़्यादा अपॉर्चुनिटी अगर नहीं मिलेगी तो हम मार्केट के हिसाब से ढल जाएंगे। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हमें हमेशा ट्रेड ही चाहिए, ऐसा नहीं होना हो सकता कि मार्केट ईजी रहेगा हमेशा। ये सब बातें मैंने आपको कही थी, जाके चेक कीजिएगा पुराने वीडियोस में। और ये सब बातें हमारी हुई थी पाँच जनवरी के, जब हमारा वीक मतलब साल शुरू होने वाला है, पाँच जनवरी के Weekly Video के अंदर हमने ये सब बातें कही थी। आज हम कहाँ खड़े हैं? आज हम बाईस जनवरी में खड़े हैं और हमारी जनवरी की एक्सपायरी नज़दीक है। तो आप जाके खुद चेक कर सकते हो जहाँ पर हम फर्स्ट जनवरी को खड़े थे। मार्केट कहीं गया नहीं, दोनों तरफ के बंदों को मार दिया, परेशान कर दिया, नीचे भी गया ऊपर भी गया, लेकिन आज हम कहाँ खड़े हैं? एक जनवरी की जो क्लोजिंग हुई थी वो हुई थी इक्कीस हज़ार सात सौ के आसपास। आज मार्केट की क्लोजिंग कहाँ हो रखी है? इक्कीस हज़ार पाँच सौ के आसपास। तो यहाँ पर जो हमको एक्सपेक्टेड था कि मार्केट यहाँ पूरा जनवरी मंथ आपको ज़्यादा अपॉर्चुनिटी नहीं देगा, मार्केट में अभी यहाँ पर चार्ट्स धीरे धीरे ख़राब होने शुरू होंगे, मार्केट दोनों तरफ के लोगों को मारेगा, मार्केट ये बिलीव कराएगा कि यहाँ पर हम आ, मतलब या तो बिल्कुल ही ऊपर जाने को तैयार हैं या फिर नीचे जाने को तैयार हैं, ये बिलीव कराएगा, लेकिन मार्केट कहीं जाएगा नहीं। ये सब वर्डिंग्स थी, जाके ज़रूर चेक कीजिएगा। और ये वर्डिंग्स अगर आप याद होंगी तो आपको ज़रूर यहाँ पर ये समझ में आ गया होगा, आ गया होगा या फिर ये सब कुछ समझ में आ जाएगा अब आपको कि मैंने क्यों मैं मतलब खाली बैठा हूँ, क्यों मैं वीकली पूरे वीक मैंने यहाँ पे काम नहीं किया। देखिए दोस्तों, यहाँ पर ना मार्केट आसान है तो यहाँ पर अच्छा होता है, पैसा आपका बनता है। लेकिन ऐसे मार्केट के अंदर अगर देखो होता क्या है, बारह महीने होते हैं हमारे, बारह महीने में से दो या दो महीने कम से कम ऐसे ज़रूर मिलेंगे जो कि आपको ऐसा परेशान करने वाले होंगे। और ये हम जानते थे जनवरी का महीना ऐसा ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर दो महीने हम छोड़ भी दें तो दस महीने हमारे लिए कितने खूबसूरत रहेंगे, ये आप ज़रा सोच के देखिए। और हमने पुरानी रैली को एंजॉय भी किया जब दो टू हंड्रेड डेज़ के मूविंग एवरेज मार्केट था, यहीं से हम लोगों ने इन्वेस्टमेंट भी करी इक्विटी में, वहाँ पर भी आराम से पैंतीस से चालीस परसेंट का प्रॉफिट हमारा निकला।
यहाँ पर हमने हर डिप को बाय करने की कोशिश भी करी और वो भी हमारी सक्सेसफुल रही। हमने कोई कॉल कॉल राइटिंग या कोई बियरिश पोजीशंस यहाँ पर इस दौरान नहीं ली, हमारी सारी स्ट्रेटजी सक्सेसफुल रही। लेकिन दोस्तों जब हम यहाँ पर जानते हैं, हमने डिस्कस कर लिया, पोर्टफोलियो निकाल दिया और यहाँ पर हमने डिस्कस कर लिया जनवरी के स्टार्टिंग में कि भाई यहाँ पर मार्केट कहीं नहीं जाएगा, जनवरी जनवरी आपको परेशान करेगा, आप थोड़ा सा पेशेंस रखिए, अच्छे समय का वेट कीजिए। तो what is the problem, there is there should not be a problem. मैं जानता हूँ यहाँ पर बहुत सारे जो मेंबर्स हैं वो ये समझ के आते हैं कि मैं डेली उठूँगा, सुबह उठ के ट्रेड लूँगा और डेली पैसा कमाऊँगा और यहाँ पर तो मार्केट डेली गिरता ही रहेगा। सॉरी दोस्तों, ऐसा नहीं होता है मार्केट में। मार्केट में आपको मार्केट का टाइम के हिसाब से आपको अपने आप को ढालना होगा। अगर आप मार्केट के हिसाब से नहीं ढले ना तो फिर दिक्कत ही होगी और आपने जो ये अच्छा प्रॉफिट कमाया होगा ना वो इस दौरान आप पूरा का पूरा गवा देंगे और मार्केट कहीं जाएगा भी नहीं। इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अच्छे समय का वेट की करना बहुत ज़रूरी है मार्केट में। अगर अच्छे समय का वेट नहीं करेंगे तो फिर फिर तो आप सोचें भाई डेली मैं लेके जाऊँ अच्छा पैसा मार्केट से, तो भाई ठीक है, फिर आप ही सब कुछ हैं, मार्केट तो कुछ है ही नहीं। तो मैं इसके ऊपर कोई ज़्यादा कमेंट करने के इच्छा में इस वक्त नहीं हूँ। फटाफट से ये हमने रिकैप कर लिया पूरे महीने का जो हमने अभी तक बात की थी। पिछले हफ्ते हमने ज़्यादा कुछ करने की कोशिश नहीं की थी, ठीक है। गैप डाउन की वजह से हमारा एसएल हिट हो गया था, उसके बाद हमने कुछ भी नहीं किया, एक ट्रेड लिया था बस, उसका एसएल हिट हो गया था, उसके बाद हमने कुछ किया ही नहीं। क्यों नहीं किया अब उसके बारे में खुद आप चेक कर लो कि अगर हम यहाँ पे शॉर्ट करते गैप डाउन होने के बाद तो इसका भी एसएल हमारा हिट होता, ठीक है। यहाँ पर लॉन्ग किया उसका एसएल तो हमारा हिट हुआ, यहाँ पे शॉर्ट करते तो उसका एसएल भी यहाँ पे हिट होता, अब यहाँ पे लॉन्ग करते तो उसका भी एसएल हिट होता यहाँ पे। तो मतलब यहाँ पे हर समय आपका पर डे एक मतलब नीचे गिरी, फिर ऊपर जाने के लिए तैयार हुई, फिर ऊपर गई तो अगले दिन फिर नीचे गिर गई, यानी कि आपके तीन तीन चार चार एसएल हिट होते, लेकिन मार्केट कहीं गया ही नहीं। ये एक सच्चाई है। तो इस it is better to keep quiet in the market for some time. आपको यहाँ पर समय देना मार्केट के अंदर अगर पैसा कमाना है तो बहुत ज़रूरी, ताकि मार्केट अच्छे समय पे जब आएगा ना तो भरपूर पैसा देगा, इतना पैसा देगा कि आप उसको सही तरीके से अगर यूज़ कर लेंगे तो आपके लिए बहुत ज़्यादा भला होगा। आगे चलते हैं फटाफट से। अब अब यहाँ पर क्योंकि मंडे की छुट्टी हो चुकी है तो अब अगले हफ्ते में कितने दिन बचे हैं, छब्बीस तारीख की फ्राइडे की वैसे ही छुट्टी है, तो अब जो है वो ट्यूसडे, वेडनेसडे एंड थर्सडे, ये तीन दिन ही काम होगा। तो ट्यूसडे, वेडनेसडे एंड थर्सडे मिलके यहाँ पर तीन दिन जब काम होगा तो यहाँ पर समय कम है। क्या है यहाँ पे? समय कम है, टाइम कम है एफ I I के पास, बड़े प्लेयर्स के पास। लेकिन टाइम कम है, काम क्या है? ज़्यादा है। समझना इस चीज़ को, काम ज़्यादा है। ज़्यादा काम कौन सा है कि जो उन्होंने जनवरी की मंथ की पोजीशंस बना रखी थी बुलिश वाली, वो उन्हें क्लोज करनी है और उनकी जो बुलिश पोजीशन है तकरीबन साठ हज़ार के आसपास हैं। तीन दिनों के अंदर अंदर ही करनी है। जनवरी की एक्सपायरी जो है वो अब तीन दिन के अंदर होने वाली है। सो अगर बुलिश पोजीशंस उनकी होल्ड हैं और सारी सारी प्रॉफिट में हैं तो दोस्तों यहाँ पर बुलिश पोजीशंस क्लोज जब होंगी तो मार्केट किस डायरेक्शन में जाएगा, सोच के देखिएगा। मार्केट जाएगा नीचे की डायरेक्शन में, जिसकी चांसेस जो हैं वो 90 परसेंट हैं इस वक्त। समझ में आया? तो मैंने यहाँ पे इस वक्त इस हफ्ते में क्या बोला है आपको समझ लीजिएगा। समय कम है, काम ज़्यादा है। ज़्यादा काम मतलब सिक्सटी थाउजेंड पोजीशंस को बैलेंस आउट करना है, वो भी बुलिश पोजीशंस को जो प्रॉफिट में बैठी हैं इसको काटना है एफ I I को। तो समय कम, काम ज़्यादा। बुलिश पोजीशंस कटेंगी तो कहाँ जाएगा मार्केट? 90 परसेंट चांसेस जाएंगे कि नीचे जाएगा। तो ये है इस वक्त का मेरा स्टांस। लेकिन यहाँ पर दोस्तों अभी समझना होगा हम लोगों को कि प्ले कैसे करें। भाई ये तो हम समझ गए नीचे जाएगा, लेकिन प्ले कैसे करें ये हमें समझना है अब अगला हफ्ता। देखिए दोस्तों यहाँ पर जब छोटा हफ्ता है, समय कम काम ज़्यादा है एफ I I के पास, तो यहाँ पर अब मार्केट नहीं रुकेगा। ये पूरा महीना जो है ना वो रुका है मार्केट एक लेवल के आसपास, एक एवरेज लेवल लगाओ तो आप इक्कीस पाँच सौ इक्कीस छः सौ के आसपास ही घूमा है, ठीक है। लेकिन अब नहीं घूमेगा क्योंकि अब उसको समय से पहले अपने काम को निपटाना है, किसको, बड़े प्लेयर को। साथ में यहाँ पे प्राइस एक्शन भी ये बोल रहा है, प्राइस एक्शन जो है वो ये बोल रहा है, क्या बोल रहा है कि यहाँ पर एक मार्केट में प्रेशर देखने को मिला है। देखो क्या हो रहा है अभी, देखना पहले क्या हो रहा था। मार्केट जब ऊपर जा रहा था ना तो ग्रीन कलर के कैंडल की वॉल्यूम्स काफ़ी हैवी थे, यहाँ पे बाइंग चल रही थी बड़े प्लेयर के द्वारा। जब मैं आपको बोल रहा था बाय ऑन डिप करो, बाय ऑन डिप करो, तो this is also a learning for all of you कि यहाँ पर चल रही थी बाइंग, ठीक है। ये देखो ग्रीन कलर की कैंडल, फिर बाइंग, लेकिन जब यहाँ पर रेड कलर की कैंडल बन रही थी ना तो यहाँ पर देखो वॉल्यूम्स नीचे की तरफ स्लोप हो रहे थे, नीचे की तरफ स्लोप हो रहे हैं रेड कलर के वॉल्यूम्स, ठीक है। अब यहाँ से क्या हुआ है, जनवरी से होना, रेड कलर के वॉल्यूम्स ऊपर की तरफ स्लोप होने शुरू हुए हैं, देखो यहाँ पर भी देखो, ठीक है। तो और ग्रीन कलर की, अब यहाँ पर देखो ये दो दिन ग्रीन कलर की कैंडल बनी, मतलब ऊपर जाने की कोशिश की मार्केट ने, लेकिन वॉल्यूम्स नीचे की तरफ स्लोप हो रहे हैं। यानी कि यहाँ पर भी देखो ये दो ऊपर जाने की कोशिश करी, लेकिन यहाँ पे ग्रीन कलर की कैंडल नीचे की तरफ स्लोप हो रहे हैं। तो यहाँ पर हो क्या रहा है इसी को समझो, except this candle only, this candle का केवल वॉल्यूम अच्छा था, बाकी वॉल्यूम्स इस वक्त रेड कलर की कैंडल्स के ऊपर की तरफ स्लोप हो रहे हैं, ग्रीन कलर की कैंडल के नीचे की तरफ स्लोप हो रहे हैं। यानी कि यहाँ पर बड़ा प्लेयर क्या कर रहा है, बड़ा प्लेयर इक्विटी में बेच रहा है। इस वक्त साफ साफ समझ में आ रहा है, जनवरी के बाद से मार्केट में इक्विटी में माल, माल बेचा जा रहा है।
अब ये भी समझ में आ गया मार्केट माल इक्विटी में बेचा जा रहा है, सब कुछ समझ में आ गया। इसलिए यहाँ पे चार्ट जो है वो अब ख़राब होने शुरू हो गए हैं, याद रखना। इसलिए मैं कह रहा हूँ नाइन्टी परसेंट चांस जो है वो नीचे के हैं, ये भी याद रखना। नीचे अगर मार्केट जाएगा तो अब मेरे हिसाब से याद रखना ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, थर्सडे से पहले पहले मार्केट को ये वाला लो तोड़ दे, तोड़ दे। अगर मैं बहुत सिंपल वर्ड्स में बोल रहा हूँ, अगर ये वाला बजट से पहले लो टूट जाए, ठीक है, और इस तीन दिन में ही टूट जाए ये वाला लो, तो शॉक्ड मत होना, ये मत सोचना कि अरे ये कैसे टूट गया इतनी जल्दी, ठीक है। क्लियर वर्ड्स में बोल रहा हूँ, सिंपल वर्ड्स में बोल रहा हूँ। अगर ये लो टूट जाए अगले तीन दिन में एक्सपायरी से पहले, डोंट बी शॉक्ड, इस चीज़ को शॉक्ड मत होना। मेरा कहने का मतलब क्या है, मेरा साफ-साफ कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर बजट से पहले इस लो को टूटता हुआ मैं देख सकता हूँ। अब अपकमिंग, अ, मतलब सात आठ दिन का जो भी ट्रेडिंग सेशन बचा हुआ है बजट से पहले, तो यहाँ पर ये लो टूटेगा तो मार्केट के टारगेट्स क्या होंगे? I have marked, I have marked my level around इक्कीस हज़ार, अराउंड इक्कीस हज़ार पचास का अभी क्या है, फिफ्टी डे का मूविंग एवरेज है, और यहाँ पर इक्कीस हज़ार पचास के आसपास जो है वो यहाँ पर मूविंग एवरेज खड़ा है। तो फिफ्टी डे इक्कीस हज़ार और इक्कीस हज़ार पचास के आसपास के लेवल्स आपको यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। So keep this point in mind. इसका मतलब यहाँ पर मैं साफ-साफ ये कह रहा हूँ कि ये लो टूटेगा, बहुत जल्द टूटेगा, और अगर ये लो टूटेगा तो बहुत फास्ट टूटेगा। बहुत जल्द टूटने का मतलब क्या है कि बहुत फास्ट टूटेगा। सब चीज़ कोरिलेट क्यों हो रही है ऐसी? क्योंकि मैंने अभी आपको बताया समय कम काम ज़्यादा है, काम ज़्यादा है तो इसलिए यहाँ पर जो भी होगा ना, जो भी नीचे का सिनारियो होगा वो बहुत फास्ट होगा, ठीक है। You can't believe this. तो यहाँ पर अब आपके पैसे कमाने का मौका अच्छा खासा होगा। अब यहाँ पर मैं आपको समझा देता हूँ कि ट्यूसडे को मार्केट हो सकता है एक बार और ऊपर कोशिश करे जाने की, ठीक है, जैसे कि यहाँ पर की थी ना सैटरडे को, ऐसी ही कोशिश एक बार यहाँ पर ट्यूसडे को भी करे और सबको कह दे यहाँ पर एक दो, मतलब एक बजे दो बजे तक, मतलब फर्स्ट हाफ जो है ट्यूसडे का ऊपर के तरफ लेवल्स के ऊपर निकाल दे और सबको लोगों को बुलिश कर दे और फिर अचानक से टूटना शुरू करे, ठीक है। तो यानी कि तीन में से आधा दिन तो गया ट्यूसडे का ऊपर की तरफ, और बचा कितना, ढाई दिन। ढाई दिन में अगर यहाँ पर मार्केट नीचे तोड़ दे, so we should not be shocked. अब यहाँ पर अगर मार्केट ऊपर के लेवल, अब यहाँ पे समझना, मैं आपको 90% चांसेस ये बता रहा हूँ कि नीचे की तरफ टूटेगा, लेकिन this is the probability game of the market. अपन लोगों को 10% भी बात करनी है। 90% चांस नीचे नीचे की तरफ है, 10% चांसेस क्या हो सकते हैं वो भी हम समझ लेते हैं। ये लेवल आपको होगा, दिख रहा होगा 21,834। अगर मार्केट इस लेवल के ऊपर ट्यूसडे को क्लोज कर दे, देन हम नीचे के 90% को भूल जाएंगे। Then market will मतलब कहते हैं ना कि the market, then the market will fill this gap, जो कि इस कैंडल के नीचे गैप डाउन होने के बाद जो क्रिएट हुआ है, फिर then market will fill this gap. There is a chance of filling this gap only and only ten percent, दस परसेंट चांस है केवल। मैं आपको साफ शब्दों में बोल रहा हूँ। उस ये गैप फिल कब होगा? जब मार्केट इक्कीस हज़ार आठ सौ चौंतीस के ऊपर क्लोज होगा, ठीक है। कब होगा? अगर अदरवाइज यहाँ पर इक्कीस आठ सौ चौंतीस के आसपास से अगर प्रेशर दिखना शुरू होता है मार्केट में, और मार्केट में एक छोटी सी रेड कैंडल या फिर आ, मतलब सेकंड हाफ में अगर सेलिंग चालू होती है और बिना बिना टच किए इक्कीस आठ सौ चौंतीस को, देन समझ जाइएगा अब मार्केट में मतलब नीचे के मूव चालू हो गए एंड वो फास्ट होंगे। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, don't play in the weekly option chain. हम लोग कभी भी वीकली ऑप्शंस में नहीं खेलते हैं, हम मंथली में ही खेलते हैं दोस्तों। अगर आपको प्ले करना है, आपका स्टॉप लॉस रहेगा इक्कीस हज़ार आठ सौ चालीस का, और साथ में आपको मंथली में प्ले करना है, जो कि अब फरवरी एंड का मंथ के ऑप्शंस में ही आपको प्ले करना है। बेशक से वो महंगे हैं, लेकिन आपकी सेफ्टी होगी यहाँ पर। डीके जल्दी फास्ट नहीं होगा, वीकली में मत प्ले कीजिएगा। हर बार कहता हूँ, फिर भी लोग नहीं करते, फिर कहते हैं हमारा लॉस हो गया, डीके हो गया, ये हो गया, वो हो गया। इसके ज़िम्मेदार फिर आप खुद ही हैं, ठीक है। ट्रेड कैसे करना है बता दिया, एसएल क्या होगा वो बता दिया, और कब बेरिश ट्रेड नहीं लेना वो बता दिया, और कितना फास्ट मूव होगा वो बता दिया, टारगेट क्या होगा वो बता दिया। Now it is totally up to you कि आप ट्रेड कैसे करते हैं। Banknifty, Banknifty जो है वो क्या कहने की कोशिश कर रहा है। Banknifty में आईसीआईसीआई बैंक के रिजल्ट्स अच्छे आए हैं, लेकिन इस वक्त अच्छे बैंक या फिर अच्छी कंपनी के रिजल्ट जो आ रहे हैं वो इस वक्त मार्जिन प्रॉब्लम्स की वजह से सेल ऑफ हो रहे हैं, याद रखना। यहाँ पर अब ट्यूसडे को अच्छा एक थोड़ा सा गैप अप भी मिल सकता है, या फिर ये समझ लीजिए कि मतलब आ, कैसे कहते हैं ना, क्या कहें उसको कि आईसीआईसीआई रिजल्ट के अच्छे रिजल्ट कम आए हैं ना, तो उसको मार्केट थोड़ा सा कह सकता है कि हाँ भाई ठीक है, चलो एक दिन में हम आपको रिवॉर्ड दे रहे हैं, लेकिन उस रिवॉर्ड को कैच मत करना, ठीक है, कैच मत करना। ये मैंने आपको लेवल खींच के दे दिया, कौन सा, छियालीस हज़ार छः सौ चालीस का लेवल। इस लेवल के ऊपर जब तक क्लोज ना करे आपको मार्केट में स्ट्रेंथ नहीं मिलेगी Banknifty में, ठीक है, याद रखना इस चीज़ को। देखो यहाँ पर क्या हो रहा है मार्केट में, Banknifty में अभी डेड कैट बाउंस नहीं आया, nifty में आ चुका है, तो हो सकता है ट्यूसडे को Banknifty में डेड कैट बाउंस आए, जिसकी वजह से nifty भी थोड़ा सा ऊपर के लेवल के ऊपर फ्लैट फ्लोट करे, फ्लोट करे ऊपर के लेवल्स के ऊपर, ठीक है। तो ये डेड कैट बाउंस हो सकता है छियालीस हज़ार छः सौ चालीस, यही लेवल है, मार्क कर लीजिएगा, इसके आसपास ही आए और यहाँ पर एक बेरिश पोजीशंस बना के मार्केट में और फिर ये तोड़े, और ये तोड़ेगा तो कम से कम, कम से कम हम फिर यहाँ पर आएंगे पैंतालीस चवालीस हज़ार पाँच सौ के लेवल के आसपास हम बहुत जल्द आते हुए दिखेंगे, and that will be the fast.
This will also be a fast move, ठीक है। सिचुएशन सेम है, जब इस लेवल के ऊपर क्लोज कर जाए तो प्लीज़ बेरिश पोजीशंस मत लीजिएगा, नहीं होता प्रेशर बनता है तो नीचे की तरफ आएंगे और वो भी फास्ट आएंगे। So this is totally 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 depend on you कि how you play, ठीक है। So this was, uh, from my this week video and I hope आपको क्लियर हो गई होगी, ठीक है। तो क्लियर हो गया, चल तो चलो मिलते हैं फिर। मेरे मैसेज का वेट मत करना, मैंने आपको पूरा सेटअप समझा दिया है। मेरे मैसेज का वेट करते रहते हैं आधे लोग तो कि ललित जब मैसेज देगा जब भी हम कुछ एक्शन लेंगे। देखो दोस्तों, मे बी मैं स्क्रीन के सामने नहीं बैठा, मे बी मैं कुछ काम कर रहा हूँ या मे बी मैं कहीं ट्रैवल कर रहा हूँ, बट मैं आपको पूरा सिनारियो समझा दिया है, ठीक है। So use your mind, use use you मतलब आपको स्टॉप लॉस पता है, आपको टारगेट पता है, आपको ट्रेंड पता है, देन ललित के मैसेज का वेट प्लीज़ ना किया कीजिए, ठीक है। बी थोड़ा सा, आ, मतलब be mature in the market. चलो दोस्तों फिलहाल इतना ही, मिलते हैं हम अगले वीक, नेक्स्ट वीक की वीडियो के अंदर। Thank you, thank you so much for watching this video, thank you.